हेलो एवरिवान वेलकम टू कैरियर हब आज इस वीडियो में मैं आपको बिताऊंगा एक रिगूर्मेंट के बारे में जो मिनिस्ट्री आप ट्राइबल एफियर्स में है ठीक है तो यह आप जेख सकते हो यहां पर नैशनल एजुकेशन सोसाइटी फार ट्राइबल तो इसमें कौन-कौन सी पोर्त हैं यह आप देख सब्सकेज सुटेनो ग्राफर ग्रेड फर्स सेकंड ऑफिस एसिस्टेंट्स एंड मुल्टी टास्किंग स्टाफ तो यह वाली पोस्स हैं सी बीटी होगा ठीक कंप्यूटर बेस्ट टेस्ट अपलाई करने की डेट जो है पांच जनवरी दोजार एकीस है लास्ट जो है वह चार फेबरवरी यह ठीक ट्राइबल डाट एन इसी डाट आइन ये इनकी वेबसाइट है ठीक तो बाकी आपको बता है मुबाइल नमर वैलिड होना चाहिए इमेल आइडी तो इसी के ये कुछ रूर्स जवेरा दियेगे हैं आन लाइन आपको अपलाई करना ठीक लिंक आपको इसका पीडियाफ का डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा बाकी आप वैबसाइट पर विजिड किया करें जो मैं बताता हूं जñहां पर आप ऍपताह भूर्ते हो ताके आपको एक्जामस की इनफार्मेशन मिल सके हैं इसकी वैबसाइट मैंने बता दिये तो इसके उपर आपको आपको फार भी भरना तो फी काफी जएदा है इसमें 1200 है एसिस्टेंट कमिशनर के लिए आफिस सुप्रिटेंडेंडेंट स्टेनोग्राफर और आफिस एसिस्टेंड इनके लिए जो है वो 3700 है मल्टी टास्किंग स्टाफ के लिए 100 है तो वुमेंस के लिए कोई फी नहीं है उसके बाद SCST पी जो फिजिकली हैंडिकैप एक सर्फ में इनके लिए भी फी नहीं है ठीक इनको अप्लाई नहीं करना मतलब फी के लिए अप्लाई नहीं करना इंको डिर्क्ट फार्म ही बरना तो यह याद रखना कि टागरी कि आले हराम से बढ़ सकते हैं ध् hull में यहाँ पर आप no-? of पोस है वन ग्रेड वन के लिए, ग्रेड 2 के लिए दो पोस है, आफीज असिस्टेंट के लिए चार, μल्टी रचिंज टॉप केली अछे, छे एसकील आप देख सकते हो, यह हमरा दीजी ही can be FiLi तो आफिस एसिस्टेंट जो है इसमें सबसे काम है 27 तो 27 से उपर जो है वो नहीं काम बार सकते बाकी के लिए 30-30 है तो आफिस सुप्रिंटेंडेंडेंट के लिए फाइनस में 35 है यह आप देख लिए बाकी यह बताया गया है कि मतलब फिजिकल हैंडीकाप के लिए कोई पोस्ट है नहीं तो इसमें एक ही जगह यहां पर बताया गया एक यहां पर आफिस सुप्रिंटेंडेंडेंट और मल्टी टाकिंग स्टाफ में एक पोस्ट है एक एक क्वालिकेशन आप इसमें यहां पर देख सकते हैं जैसे एसिस्टन कमिशन के लिए ग्रैजुएट होना चाहिए तो उसके साथ 6 साल की रेगुलर सर्विस होनी चाहिए या 2 साल की स्केल में होनी चाहिए ठीक है लेवल 6 में है तो 6 साल की सर्विस होगी अगर लेवल 7 में है तो 2 साल की रेगुलर सर्विस होने चाहिए तब भी वह फार्म बार सकते हैं Assistant Commissioner Finance के लिए B.C.M. होनी चाहिए तो उसी तरीके से आपने 6 साल regular service होनी चाहिए लेवल 6 में या दो साल Level 7 में तो experience वहरा होना होना चाहिए इसी तरीके से आपधी superintendent Finance के लिए B.C.M. with 50% marks और 4 साल का qualification working experience या M.C.M. over 7 में 3 साल का experience या C.A. W.E.R.A. MBA वहरा होना चाहिए तो उसके साथ भी दो साल का experience, अगर CEA बहे रहा है तो KMBA, तो उसके साथ भी दो साल का experience होना चाहिए, computer का knowledge भी होना चाहिए, stenographer, इसमें graduate होना चाहिए, 100W, English में जो है, वो steno की speed होनी चाहिए, और typing में 45, knowledge of computer application, 3 साल का experience, grade second, steno के लिए, एक और English के लिए, एक Hindi के लिए, तो इसमें 12 होना चाहिए, knowledge of computer operation, और साथ में skill जो है, वो 80W per minute, शार्ट हैंड की speed और उसको जो transcribe करना है, उसके टाइम दिये गया है, 50 minute English में और, 65 हिंदी में minute हो, जो transcribe उसको करना है, office assistant के लिए bachelor degree होना चाहिए, किसी भी stream में, multitasking staff के लिए 10th pass होना चाहिए, या इसके बराबर कोई qualification होना चाहिए, बाकि जहां पर बताया गया है, अगर आपके बास experience है, तो जहां का experience है, तो उस company के बारे में क्या है, मतलब, उस महाँ पर कितने implies होने चाहिए, कितनी बड़ी होनी चाहिए, या government में की है, तो उसका details यह आप देख सकते हैं, बाकि relaxation है, age में, categories के लिए यह आप देख सकते हैं, बाकि scheme of examination, तो बहुत बार comments आते हैं कि scheme of examination, तो इस में साथ में दीगी है, तो यहां पर आप देख सकते हो, ठीक है, जो आप post बरोगे तो उसका syllabus भी साथ में दीए गया है, पूरा pattern दीए गया है कि क्या क्या आएगा उसमें, और selection की base पर होगी ठीक है, तो यह आप देख सकते हैं, आपने साथ से, आपने कौन सी बैर नी और, उसका क्या syllabus है, तो यह अभी तक यह syllabus ही चलना है, इसका, तो पेपर टू भी होगा ठीक है, इंटर्यू नहीं होगा, multitasking staff के यहां पर लिखा हुए, mood of selection यह आपने जरूर पढ़ना की, आपकी selection की basis पर होगी ठीक है, क्योंकि होते हैं मतरब phase होते हैं, first phase, second phase, तो इसमें आपने देख लेना की, आपकी selection की basis पर होगी, examination cities भी यहां पर दी गई हैं, जिसमें यह 14 cities हैं, आल इंडिया में तो, आल इंडिया कोई भी farm बर सकता हैं, जो भी मैं notification अपलोड करता हूँ, तो वहां पर कोई भी farm जो हो, कोई भी state का citizen भी farm बर सकता है, आल इंडिया में, तो यह 14 centers हैं exam के, यहां पर लिखा गया, only Indian citizens are eligible to apply to, वहीं जो मैंने आपके होता हैं, तो मैं वीडियो जो अपलोड करता हूँ, या जेंड की के वालों के लिए होती हैं, जिनके पास जेंड की के domicile है, या आल इंडिया में होती हैं, ठीक है, तो वह आपने देख लेना, तो 5 January से 4 February के बीच में आपने farm बरना है, तो CBT की जो डेट होगी वह website पर upload की जाएगी बाद में, तो website पर visit करेंगी या करें ठीक है, तो इस वीडियो में इतना ही, तो आप चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, ताकि आपको notification टाइम पर मिल सके और आप farm बर सको, आपको पता हो के कौन सी जाब जो है वो इस टाम निकली है, Thanks for watching.